हरे कृष्णा, आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है हमारे कार्यक्रम गीता श्लोक स्मरणम में। आज हम भगवत गीता के दूसरे अध्याय के तेईसवें श्लोक के स्मरण करने का अभ्यास करेंगे और उसके बारे में स्मरण करने को लेकर क्या महत्वपूर्ण है उन सब बातों पर चर्चा करेंगे। आज की हमारी ये ग्यारहवीं कक्षा है। कक्षा का आरंभ हम करेंगे मंगलाचरण प्रार्थनाओं से। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो पुनः आप सभी भक्तों का एक बार स्वागत। कक्षा के आरंभ में हम एक आ, विशेष स्मरण सत्र करते हैं, इस बात पर ध्यान करने के लिए कि हमें श्लोकों को स्मरण क्यों करना चाहिए। विशेष रूप से इसलिए ताकि हम भूले नहीं और स्वयं को प्रेरित रख सकें श्लोक स्मरण करने के लिए। जिसमें दस बिंदु हैं, वो हर बार कक्षा में हम एक बार दोहराते हैं ताकि प्रेरणा बनी रहे। तो मैं ये बिंदु पढ़ देता हूं आपके लिए। आप इनके ऊपर हमने विस्तार से चर्चा अपनी पहली कक्षा में करी है, यूट्यूब पर अवेलेबल आप देख सकते हैं। तो ये बिंदु इस प्रकार हैं। ये महान भक्तों की मूल रचनाएं हैं तथा हमारी चेतना पर आध्यात्मिक प्रभाव छोड़ती हैं। ये श्लोक गागर में सागर के समान है, अर्थात इनसे कम शब्दों में महत्वपूर्ण शिक्षा हमें प्राप्त होती है। तीसरा, इनसे हमारी शास्त्र दृष्टि अर्थात शास्त्र चक्षु का विकास होता है। चौथा, इनसे हमारा व्याख्यान अर्थात हमारा प्रवचन प्रामाणिक बनता है। पांचवा, भगवान से प्रार्थना करने में ये श्लोक स्मरण हमारे लिए सहायक होता है। छठा, श्री कृष्ण का स्मरण तथा उनके प्रति प्रेम अभिव्यक्त करने में यह श्लोक स्मरण सहायक होता है। सातवां, हमारे कठिन समय में जिसमें मृत्यु भी सम्मिलित है, यह हमें बचाता है। आठवां, अगले जन्म में भी यह सहायक होता है, उसका उदाहरण है गजेंद्र मोक्ष की कथा। और नवा, श्रील प्रभुपाद द्वारा यह अनुशंसित है। दसवां, गेय होने के कारण श्लोकों का उच्चारण हमें अत्यंत सुखद लगता है। तो ये दस मूल कारण हैं जिन पर विस्तार से चर्चा हमने अपनी सबसे पहली कक्षा में करी है, कक्षा नंबर एक। यूट्यूब पर आप वो देख सकते हैं। हाँ, तो हम बार बार दोहराएंगे नहीं। हम अब अपने कार्यक्रम के अगले विभाग पर चलते हैं, वो है गीता के दूसरे अध्याय का तेईसवां श्लोक, और उसको स्मरण करने का प्रयास करेंगे। श्लोक आपके सामने स्क्रीन पर इस प्रकार है। बड़ा ही प्रसिद्ध श्लोक है। एक मिनट देख लेते हैं कौन कौन कक्षा में आए हैं, ताकि जी बड़ा ही प्रसिद्ध श्लोक है। <clears throat> एक बार मैं आपके सामने उच्चारण करूंगा। नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकाः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुताः। नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकाः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुताः। तो देख, जैसा कि आप देख सकते हैं प्रथम पंक्ति में इस श्लोक को यदि बहुत ही सूक्ष्म और बहुत ही संक्षेप में यदि इसका वर्णन किया जाए तो इस श्लोक में इसका विषय क्या है? इसका विषय है आत्मा की विशेषता। कुछ ही शब्दों में यदि इसका विषय बताने का प्रयास किया जाए तो विषय है आत्मा की विशेषता। तो इस पर विस्तार से चर्चा हम थोड़ी देर बात करेंगे, पर अभी समय है थोड़ा सा श्लोक के उच्चारण पर ध्यान देना और श्लोक को बार बार दोहराना ताकि ये हमारे मस्तिष्क में बैठ जाए। वैसे तो काफी प्रसिद्ध श्लोक है, संभवतः आप में से अक्सर भक्तगण जो हैं इसको जानते होंगे, फिर भी आज थोड़ा सा प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले अवसर देते हैं एक एक करके। सुबोध जी, आप पढ़ना चाहेंगे एक बार? आप उच्चारण करना चाहेंगे सुबोध जी? आप अपना अनम्यूट कर सकते हैं माइक्रोफोन।
जी। नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावका न न चैनं क्लेशन्दयान्तो न शोषयन्ति मारुता। न शोषयति मारुतः।
हाँ, उत्तम। किंतु तीसरी, हाँ, ना शोषयति मारुतः, तीसरी पंक्ति को एक बार पुनः पढ़ें एक बार।
न चैनं क्लेश, ये दिखाई नहीं देता है थोड़ा दंत्य रामायण से पढ़े।
जी हाँ, आप अपने पास पुस्तक हो तो वहां से पढ़ सकते हैं।
हम्म हम्म।
तीसरी पंक्ति के उच्चारण में थोड़ा दोष था, एक बार देखें आप पुनः।
नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावका न चैनम क्लेशदय क्लेशयन्त्यापो न शोषयति मारुता।
हाँ जी, क्लेशयन त्यापो नहीं है ये, क्लेदयन त्यापो।
क्लेदयन्त्यापो, हाँ हाँ।
हाँ, तीन तीन तरीके से इसको विभाजित करेंगे। क्लेद यन त्यापो,
यापो बराबर बराबर।
त्यापो, क्लेदयन त्यापो। ठीक है, उत्तम। ठीक है, सनातन प्रभु आप पढ़ना चाहेंगे?
Thank you भैया। नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः।
उत्तम उत्तम, सुंदर जी। रविंद्र प्रभु जी आप प्रयास करेंगे?
नैनं छिदन्ति छत्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्ति तापो न शोषयति मारुत।
हाँ, ती, ये जो तीसरी पंक्ति में क्लेदयन त्यापो है, ये थोड़ा सा हमें क्लेश दे रहा है, <laughs> कष्ट दे रहा है। हाँ, तो देखिए क्लेद यन त्यापो, क्लेद यन त्यापो, बोलिए एक बार मेरे साथ साथ बोलिए।
त्यापो क्लेद
क्लेद यन, क्लेद यन,
क्लेदयन्त त्यापो क्लेद यंत त्यापो
हाँ, क्लेद यन त्यापो।
क्लेद यंत त्यापो
यन।
हाँ हाँ जी, क्लेद यन त्यापो जी।
क्लेद यंत त्यापो।
हाँ, सुंदर सुंदर, ठीक है। राकेश प्रभु आप भी उच्चारण करना चाहेंगे?
जी प्रभु जी। नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः।
उत्तम उत्तम, सुंदर। अच्छा, ये बताइए कि ये छंद कौन सा है? छंद पहचान पाए आप लोग?
दो।
अनुष्टुप।
अनुष्टुप, सुंदर। तो अनुष्टुप छंद की क्या पहचान है? अनुष्टुप छंद कैसे पहचाना हमने?
आठ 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 आठ।
हाँ, प्रत्येक चरण में आठ अक्षर, प्रत्येक चरण में आठ अक्षर। और अक्षरों की पहचान कौन सी है? जो पूर्ण अक्षर हैं उन्हें ही हम अक्षर में गिनते हैं, जो आधे अक्षर हैं उन्हें उनकी गिनती नहीं करते हैं। तो यदि गिनती करी जाए तो नयनम दो अक्षर, छिंदंती इसमें तीन अक्षर, तो दो और तीन पांच, और शस्त्राणी, शस्त्राणी में भी तीन अक्षर, आधा सा जो है वो गिनती में नहीं आएगा, तो तीन अक्षर इसमें, तो पांच और तीन आठ अक्षर। इस प्रकार से प्रत्येक पंक्ति में यदि आप देखें तो आठ आठ अक्षर हैं। इसका मतलब हुआ ये अनुष्टुप छंद है। हाँ, तो अनुष्टुप छंद के भगवत गीता मुख्य रूप से अनुष्टुप छंद में ही लिखी हुई है। यहाँ यहाँ तक कि जितने भी वैदिक साहित्य है आप देखेंगे कि मुख्य रूप से अनुष्टुप छंद में लिखा गया है। <clears throat> रामायण भी उसमें सम्मिलित है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। निधि माता जी, आप भी प्रयास करना चाहेंगी उच्चारण करने का? जी माता जी, आपकी आवाज नहीं आ रही।
मारुतः।
हाँ, दोबारा बोलिए, एक बार फिर से बोलिए,
जी।
सुन नहीं पाए।
नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकाः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः।
उत्तम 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 उच्चारण जी। अब हम किसको अन- अवसर दे सकते हैं? मनीष जी और जीवन प्रभु रह गए। मनीष जी, आप भी प्रयास कीजिए।
नैनं छिदन्ति शस्त्राणि नैनं दहाति पावका न चैन क्लदेयन्त आपो न शोषति मारुतः।
हाँ, सुंदर। ये जो दूसरी पहली पंक्ति में जो शब्द है, दूसरा शब्द छिंदंती, छिंदंती जी, छिंदंती, उत्तम।
हाँ, छिन्दन्ति।
और ये जो तीसरी पंक्ति में तीसरा शब्द है क्लेदयन त्यापो, क्लेदयन, क्लेदयन त्यापो,
क्लेदयन्त आपो। क्लेदयन्त्यापो।
सुंदर, फिर से बोलिए।
नैन छिदन् नैनं छिदन् नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहाति पावका न चैन क्लेदयन्ति आपो न शोषति मारुतः।
उत्तम उत्तम जी। अभ्यास कीजिएगा तो पकड़ में आ जाएगा। अ, रुक रुक कर धीरे धीरे बोलेंगे तो पकड़ लेंगे आप जी। तो अब हम चलते हैं, अनामिका माता जी को हमने दिया क्या अवसर? नहीं दिया मेरे ख्याल। अनामिका माता जी, आप पढ़ना चाहेंगी?
जी प्रभु जी।
जी।
नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावक न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः।
उत्तम उत्तम, अति सुंदर जी। जीवन प्रभु जी, जी आप भी पढ़ना चाहेंगे? जी।
ओके ओके, हरे कृष्ण गुरुजी।
हरे कृष्णा।
नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः।
उत्तम उत्तम उत्तम, अति उत्तम जी। ठीक है, अब हम अगले विषय पर आते हैं। अगला विषय है श्लोकों के शब्दों का अर्थ। हम्म? श्लोकों का अर्थ यदि हम ठीक से अपने मन में बिठाए लें, हाँ, तो वास्तव में श्लोक का अनुवाद करना बड़ा सरल हो जाता है और श्लोक को स्मरण करना भी बड़ा सरल हो जाता है। तो एक एक करके हम प्रत्येक शब्द का अर्थ देखेंगे। नई नम, नैनम का अर्थ हुआ कभी नहीं इस आत्मा का, न और एनम। तो नैनम जो है वास्तव में दो शब्दों से मिलकर एक शब्द बना है, संधि हुई है यहाँ पर। पहला शब्द है न, न का अर्थ होता है कभी नहीं, और एनम, एनम मतलब एक ये सर्वनाम है, सर्वनाम मतलब प्रोनाउन। सर्वनाम किसको इंगित कर रहा है? सर्वनाम किसी संज्ञा को इंगित करता है। संज्ञा यहाँ पर क्या है? आत्मा। तो गीता के इस विभाग में यहाँ पर ये जो श्लोकों की चर्चा हो रही है, यहाँ पर वास्तव में आत्मा के बारे में भगवान अर्जुन को ज्ञान दे रहे हैं। अर्जुन का एक बड़ा प्रमुख प्रश्न है कि भाई मैं अपने संबंधियों को मार दूंगा। तो इस बात को लेकर भगवान उसे समझा रहे हैं कि भाई ये आत्मा कभी नहीं मरता है, आत्मा जो है वो शरीर से भिन्न है। उस बात को समझाने के लिए अलग-अलग तरीके से आत्मा के बारे में अर्जुन को समझाने का प्रयास कर रहे हैं। तो यहाँ पर इसीलिए न एनम, एनम का अर्थ हुआ आत्मा, कभी नहीं इस आत्मा का। तो दूसरा शब्द देखते हैं, दूसरा है छिंदंती। छिंदंती, छिंदंती का शब्द का अर्थ क्या है? छेदन कर सकता, छेदन। छेद समझते हैं आप? छेद मतलब किसी चीज में सुराख कर देना, किसी चीज में आ, किसी चीज को भेद देना। जैसे आ, अर्जुन जो है वहां पर महाभारत के युद्ध में क्या कर रहे थे? तीर चला रहे थे। तो तीर से वो आ, शत्रु के शरीर को छेद रहे थे, छेदन कर रहे थे उसका। तो इस संबंध में भगवान बोलते हैं कि अर्जुन तुम तीर चलाकर भी आत्मा को छेद नहीं कर सकते हो, उसमें छेद नहीं कर सकते, सुराख नहीं कर सकते हो। तो छिंदंती अर्थात छेदन कर देना। शस्त्राणी, शस्त्राणी का अर्थ साधारण सामान्य Hindi में भी हम शस्त्र बोलते हैं, मतलब हथियार को या वेपन को शस्त्र बोलते हैं। तो कभी नहीं इस आत्मा का छेदन कर सकते हैं शस्त्र। तो ये पहली पंक्ति का अर्थ हुआ। इसको यदि हम थोड़ा सा शब्दों को आगे पीछे कर कर यदि हम इसको बोलेंगे तो शस्त्र कभी आत्मा का छेदन नहीं कर सकते हैं। तो इस प्रकार से भगवान पहली पंक्ति का यहाँ पर बता रहे हैं अर्जुन को। फिर दूसरी पंक्ति में देखिए, नैनम, फिर से वही शब्द आया है नैनम, वहां पर भी यही अर्थ है, कभी नहीं इस आत्मा का, न एनम, एनम मतलब अर्थात आत्मा, दहती, दहती अर्थात दहन, जैसे आप लंका दहन सुनते हैं या इस प्रकार से चर्चा करते हैं, लंका दहन मतलब लंका को जला देना। तो दहती, दहती अर्थात जलाना, अर्थात दहन करना। दहन कर सकती है, क्या दहन नहीं कर सकती है आत्मा का? पावकः, पावकः अर्थात अग्नि।
तो जैसे पहली पंक्ति में शस्त्र आत्मा का छेदन नहीं कर सकते हैं, ऐसी दूसरी पंक्ति में एक और विशेषता बताई गई है आत्मा की कि अग्नि आत्मा का दहन नहीं कर सकती है, जला नहीं सकती है। तीसरी पंक्ति में क्या बात है? न चैनम, फिर से न अर्थात कभी नहीं, च च शब्द जो आया है संस्कृत में, च शब्द का मतलब होता है और, अर्थ अलावा, इसके अलावा और, एक और, या भी भी इसको बोल सकते हैं, कभी नहीं भी इस आत्मा को, च एनम, एनम का अर्थात फिर से यहाँ पर वही सर्वनाम फिर से दोहराया गया है, कभी नहीं इस आत्मा को। अगला फिर अब शब्द क्या है? क्लेदयन्त्यापो, क्लेद यन त्यापो। तो ये क्लेदयन त्यापो शब्द वास्तव में दो शब्दों से मिलकर बना है, क्लेदयंती और आपो। क्लेदयंती और आपो। आपो शब्द का अर्थ क्या होता है, कौन बताएंगे? आपो शब्द का अर्थ क्या होता है?
वाटर।
वाटर, पानी, जल, हाँ जल, सुंदर।
जल।
तो आपो शब्द का अर्थ है जल। तो क्लेदयंती, क्लेदयंती मतलब भिगो देना, गीला कर देना। क्लेदयंती और आपो। तो क्लेदयंती और आपो शब्द का जब संधि किया जाता है तो क्लेदयंत्यापो, क्लेदयंत्यापो एक शब्द बनता है, है? तो गीला कर सकता है जल। तो यहाँ देखिए, शस्त्र छेदन नहीं कर सकता है, अग्नि दहन नहीं कर सकती है और जल गीला नहीं कर सकता है। उसके अलावा फिर अंतिम पंक्ति में क्या बात आती है? न, कभी नहीं, शोषयति, शोषयति अर्थात सुखा सकता है, मारुतः, मारुता अर्थात वायु। तो वायु आत्मा को कभी नहीं सुखा सकती है। तो यहाँ चार मुख्य रूप से विशेषताएं इस श्लोक में बताई गई हैं। शस्त्र छेदन नहीं कर सकता है, अग्नि दहन नहीं कर सकती है, जल सुखा, जल गीला नहीं कर सकता है और वायु सुखा नहीं सकती है। तो इस प्रकार से भगवान जो है अर्जुन को आत्मा की विशेषता को लेकर यहाँ पर एक श्लोक बोलते हैं कि आत्मा विशेष है, आत्मा शरीर जैसा नहीं है, आत्मा एक विशेष वस्तु है जो शरीर से भिन्न है। शस्त्र उसे काट नहीं सकते हैं, अग्नि जला नहीं सकती है, जल गीला नहीं कर सकता है, वायु सुखा नहीं सकती है। जैसे इस जगत में भौतिक पदार्थ होता है, भौतिक पदार्थ को आप काट सकते हैं, टुकड़े टुकड़े कर सकते हैं। कोई भी वस्तु आपके पास है उसको खंड खंड किया जा सकता है, उसको उसको जला जलाया जा सकता है, उसको गीला किया जा सकता है या उसको सुखाया जा सकता है। लेकिन आत्मा भौतिक पदार्थ के समान नहीं है। आत्मा विशेष है, आत्मा के गुण विशेष हैं, आत्मा के गुण वैसे नहीं है जैसे भौतिक पदार्थ के गुण हैं। तो इस प्रकार से इस बात को समझाने के लिए विस्तार से अलग-अलग उस बारे में यहाँ पर भगवान चर्चा कर रहे हैं। तो ये आशा है आपको अलग-अलग शब्दों का अर्थ समझ में आया होगा। जब शब्दों का अर्थ आप समझ पाएंगे तो जब आप शब्दों को, इन शब्दों को उच्चारण करेंगे तो आप एक समझ के साथ आप उसका उच्चारण करेंगे तो उससे आपका श्लोक उच्चारण करने की अनुभूति जो है वो विशेष होगी। अब हम इसका अन्वय करते हैं। अन्वय में हम क्या करते हैं? अन्वय में हम वास्तव में Hindi का अनुवाद आ, पर प्राथमिकता देते हैं और Hindi के अनुवाद अलग अलग शब्दों के साथ हम वहां पर उसकी संस्कृत जो है वहां पर लिख देते हैं ताकि हमें पता लगे कि भाई किस शब्द का वास्तव में कौन सा संस्कृत का शब्द उसके साथ जुड़ा हुआ है। तो मैं आग्रह करूंगा, रीटा माता जी अभी जुड़ी हैं हमारे साथ। रीटा जी, आप इसमें केवल वो पंक्ति पढ़ें जो हरे रंग से लिखी हुई है, वो शब्द पढ़ें। जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा।
सॉरी आज मैं थोड़ी लेट हो गई थी।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं जी।
हरे कृष्णा। शस्त्र इस आत्मा को छेदन नहीं कर सकते, अग्नि इस आत्मा को दहन नहीं कर सकती, जल इस आत्मा को गीला नहीं कर सकता एवं वायु सुखा नहीं सकती।
जी है, आप देखिए यहाँ पर हरे रंग में हमने Hindi लिख दी है और लाल रंग में हमने संस्कृत लिख दी है। तो आप देख सकते हैं कि किस शब्द को वास्तव में Hindi के किस शब्द का संस्कृत में कौन सा शब्द उसके साथ जुड़ा हुआ है। तो शस्त्र अर्थात शस्त्राणी, एनम मतलब अर्थात इस आत्मा को, छिंदंती जैसा कि है कि छेदन नहीं कर सकते। तो इस प्रकार से इसको बोलते हैं अन्वय करना। हाँ, इसमें अनुवाद कर देते हैं और बराबर में उसका संस्कृत शब्द भी वहां पर अंकित कर देते हैं ताकि वो आ, हमें अच्छे से और अच्छे से समझ में आए। तो वास्तव में गीता का तेईसवां श्लोक है। आ, हमने यहाँ पर थोड़ा सा आ, इसको करेक्ट कर देते हैं जी, यहाँ पर तेईसवां श्लोक। अब हम आते हैं अपने अंतिम विभाग पर, संदर्भ, कि ये किस संदर्भ में कहा गया है। तो कोई बहुत लंबा चौड़ा इसमें गूढ़ अर्थ नहीं है। मैं विशेष रूप से संदर्भ आपको जब मैंने श्लोक का उच्चारण आपके लिए किया तभी मैंने आपको बता दिया। तो संदर्भ जो है, क्या स्क्रीन बदल गया है आपके लिए भी?
No Prabhu, no, it is only the same Gita 2.23 only the. हाँ, अभी अभी तो ठीक है।
ओके ओके, अब देखिए जी। तो मुख्य रूप से इस श्लोक में जो मूल संदेश है, आत्मा के गुणों की व्याख्या भगवान जो है अर्जुन के लिए कर रहे हैं। तो आत्मा के एक गुण की व्याख्या तो पहले ही कर चुके हैं। वो क्या है कि आत्मा कभी नहीं मरता है, शरीर जो है मर जाता है लेकिन आत्मा नहीं मरता है। आत्मा जो है अलग अलग शरीर धारण कर लेता है जब शरीर पुराना हो जाता है। तो इस प्रकार से एक गुण की व्याख्या पहले कर चुके हैं। अब अलग अलग व्याख्याएं भगवान कर रहे हैं, उसमें जो एक प्रमुख व्याख्या है, एक व्याख्या हमने पिछले श्लोक में पढ़ी कि आत्मा जो है वो शस्त्रों के वस्त्रों के समान जो है शरीर बदलता है। तो अब यहाँ पर और उस विषय पर आगे भगवान अर्जुन को समझाते हैं कि आत्मा के और गुण क्या हैं। तो उस संबंध में ये श्लोक जो है वो बताया गया है। तो इसका मुख्य रूप से भगवान अर्जुन के सामने क्या स्थापित करना चाहते हैं कि आत्मा भौतिक पदार्थों के समान नहीं है, आत्मा भौतिक पदार्थों से भिन्न है। जैसे किसी भी वस्तु को उसके टुकड़े टुकड़े किए जा सकते हैं, उसका छेदन किया जा सकता है, उसे गीला किया जा सकता है, उसे जलाया जा सकता है, उसे सुखाया जा सकता है, लेकिन आत्मा के साथ ये वास्तव में संभव नहीं है। आत्मा का गुण अलग है, आत्मा आध्यात्मिक है। और ये आ, किस संदर्भ में उसको बोला जा रहा है? क्योंकि युद्ध का वातावरण है। युद्ध में अर्जुन जो है वो अपने शस्त्रों पर प्रहार करेंगे, उनका शरीर जो है उसको छिन्न भिन्न करेंगे। और पुराने समय में शस्त्र जो थे वो अलग अलग प्रकार के हुआ करते थे, जैसे अग्नि शस्त्र भी हुआ करते थे जो जलाया करते थे, या जल से संबंधित शस्त्र भी हुआ करते थे, या वायु के भी संबंधित शस्त्र हुआ करते थे। तो भगवान कह रहे हैं कि किसी भी प्रकार के शस्त्र से या किसी भी प्रकार की इस प्रयास से आप आत्मा को विकृत नहीं कर सकते हैं, आप आत्मा को परिवर्तित नहीं कर सकते हैं। आत्मा जो है वो शाश्वत है और वैसा का वैसा ही रहता है। तो विशेष रूप से आत्मा का गुण यहाँ बताया गया है। और यदि आप भगवत गीता में और अन्य प्रभुपाद जी के प्रवचन इत्यादि देखें तो इस श्लोक का उपयोग अन्य संदर्भ में भी किया गया है। जैसे प्रभुपाद जी ने इस श्लोक का उदाहरण लिया है और इस बात को स्थापित करने का प्रयास किया है कि अन्य लोगों पर भी जीवन है, जैसे चंद्रमा पर जीवन है या सूर्य लोक पर भी जीवन है। तो सूर्य लोक पर जीवन है तो कई बार लोग कह सकते हैं कि वहां तो इतनी गर्मी होती है, इतना तापमान होता है कि वहां कोई शरीर जो है टिक ही नहीं सकता है। तो इस इस बात का खंडन करते हुए प्रभुपाद जी कहते हैं कि देखिए, इस श्लोक से हमें पता लगता है कि आत्मा अग्नि से जलाया नहीं जा सकता। तो यदि किसी जीवात्मा का शरीर अग्नि का बना हुआ हो तो वो वास्तव में सूर्यलोक पर भी जीवन जो है वो संभव है। तो उसके अलावा प्रभुपाद जी ने इस श्लोक का उपयोग मायावाद सिद्धांत का खंडन करने के लिए भी किया है। तो मायावाद सिद्धांत क्या है? मायावाद सिद्धांत ये है कि मायावाद सिद्धांत के अनुसार कहा जाता है कि आत्मा परमात्मा के साथ मिलकर एक हो जाता है। तो वास्तव में आत्मा एक ही है, there is only one spirit. और जब जीवात्मा जब शरीर ग्रहण करता है तभी वो परमात्मा से अलग होता है। तो आत्मा से वो अलग कैसे हो सकता है या आत्मा परमात्मा के साथ कैसे एक हो सकती है? क्योंकि आत्मा के टुकड़े टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं, आत्मा को अलग नहीं किया जा सकता है। आत्मा का अपना अस्तित्व होता है और कभी भी उसका अस्तित्व बदलता नहीं है। तो इस श्लोक का, इस श्लोक की सहायता से प्रभुपाद जी मायावाद सिद्धांत का भी यहाँ पर खंडन करते हैं। तो इस तरह से मूल रूप से हमने आज इस श्लोक में पढ़ा कि कैसे आत्मा की अलग अलग गुण हैं, शरीर से भौतिक वस्तुओं से आत्मा अलग होता है और आ, आ, उसके अलावा प्रभुपाद जी ने जो इस श्लोक का प्रयोग करके अलग अलग बातों को स्थापित करने का प्रयास किया है, जैसे सूर्यलोक पर भी जीवन है या मायावाद सिद्धांत का खंडन है, तो इस श्लोक से हम ये देख सकते हैं। तो अंततः पुनः एक बार फिर हम ये स्लाइड भी हर बार अपनी कक्षा में दोहराते हैं। श्लोक स्मरण को करने के लिए ये छह सात बिंदु हमारे लिए बड़े महत्वपूर्ण हैं। सबसे पहले हम छंद पहचाने, आठ अक्षर का है या ग्यारह अक्षर का है। विशेष रूप से भगवत गीता में आठ और ग्यारह अक्षर के छंदों का प्रयोग हुआ है। आठ अक्षर के छंद को अनुष्टुप कहते हैं, ग्यारह अक्षर के छंद को त्रिष्टुप कहते हैं। तो यदि हम पहचान लेते हैं कि कितने अक्षर हैं तो हम उसी के अनुसार उसका गायन कर सकते हैं। उचित लय में फिर गायन करें, शब्दों के अर्थ पर ध्यान दें और उन्हें अपने मस्तिष्क में बैठाएं। प्रत्येक पंक्ति को बार बार दोहराएं। नयनम छिन्दन्ति शस्त्राणि, नयनम छिन्दन्ति शस्त्राणि, नयनम छिन्दन्ति शस्त्राणि, नयनम दहति पावकाः, नयनम दहति पावकाः, नयनम दहति पावकाः। इस प्रकार से जब हम उसको गाएंगे, बार बार दोहराएंगे तो हमारे मस्तिष्क में वो बैठ जाता है। और फिर श्लोक के संदर्भ को जानें, ये बड़ा महत्वपूर्ण है, क्योंकि केवल तोते की समान श्लोकों को रट देने से उसका आध्यात्मिक लाभ उतना नहीं मिल पाता है। उसकी जो शिक्षा का जो तत्व है वो यदि हम उसको आ, उसके गायन से या उसके स्मरण से उसको अलग कर दें तो कोई बहुत अधिक लाभ नहीं मिलेगा। तो श्लोक के संदर्भ को समझने का प्रयास करें और श्लोक स्मरण को अपनी दैनिक पूजा अर्चना का भाग बनाएं। इससे क्या होगा कि आप श्लोकों को लंबे समय तक याद कर पाएंगे, श्लोकों को किसी भी अपनी वार्तालाप में उसको तुरंत उसका प्रयोग कर पाएंगे। अन्यथा लाभ तो आपको होगा एक बार करने लेने से, लेकिन उसको आप पुनः उसका प्रयोग जो है उतना अच्छे से नहीं कर पाएंगे। तो अंत में यही बात मैं कहना चाहूंगा। आज की इस कक्षा में मैंने एक और विभाग को जोड़ा है और ये विभाग आप मुझे बताइएगा कि यदि, यदि आपको पसंद आता है, यदि आपको अच्छा लगता है तो हम अगली बार भी उसको दोहरा लेंगे। ये वास्तव में आ, कुछ पुस्तकों में भगवत गीता को हिंदी काव्य के रूप में प्रस्तुत किया गया है और अंग्रेजी काव्य के रूप में प्रस्तुत किया गया है। तो ये पढ़ने में बड़े रोचक लगते हैं, बड़े अच्छे लगते हैं। तो इसलिए मैंने ये एक तो हिंदी कविता के रूप में इस श्लोक को यहाँ पर जोड़ा है और अंग्रेजी कविता के रूप में भी उसको जोड़ा है। तो हिंदी में कैसे इसको गाएंगे? आत्मा काटे ना कटे अस्त्र शस्त्र भंडार, अग्नि जलाए ना जले ना सूखे विविध बयार, जल में ना भीगे कभी अघुलनशील अशोष्य, अचल शाश्वत एकसम अविकारी अच्छेद्य।
तो ये गीता सुगीता करके एक पुस्तक है जो हमारी ही आ, संस्था में सर्वेश्वर्य कृष्णदास प्रभु ने आ, उसका लेखन किया है। बड़ी सुंदर पुस्तक है। भगवत गीता को हिंदी काव्य के रूप में, जैसे जो मूल गीता है वो तो संस्कृत काव्य के रूप में है, लेकिन यहाँ पर हिंदी काव्य के रूप में उसको प्रस्तुत किया गया है। तो इस श्लोक में यहाँ पर तेईसवां और चौबीसवां दोनों मिले हुए हैं, इसलिए तेईस और चौबीस यहाँ पर मिलकर उनको गायन किया गया है। और अंग्रेजी में भी इसको काव्य रूप में प्रस्तुत किया है, ये किया है कार्ल वुडहेम जी ने। आ, ये पुस्तक का नाम है Bhagavad Gita the song divine. इसको अंग्रेजी में इसको आप उच्चारण कैसे करेंगे? Spirit can't be cut apart और burned by any blaze, water can not soak it and no wind can make it fade. तो सुनने में, गायन करने में बड़ा अच्छा लगता है। तो मैंने चूंकि रुचिपूर्ण था, विषय से संबंधित था, तो मैंने ये एक नया विषय जोड़ा है। यदि आपको अच्छा लगे तो मुझे बताइएगा, आगे भी इसको हम जोड़ सकते हैं। तो इसी के साथ ये सूची है 108 महत्वपूर्ण श्लोकों की। आज हमने 23वां श्लोक पढ़ा है, अगली बार 27वां श्लोक करेंगे और फिर पांच श्लोकों को हम आपको आमंत्रित करेंगे कि आप पांच श्लोकों को स्मरण करें और सबके सामने, एक दूसरे के सामने हम सुनाएंगे। तो इसी के साथ आज की कक्षा को यहीं विश्राम देते हैं। श्रीमद् भगवत गीता की जय, श्रील प्रभुपाद जी की जय। कोई यदि आपका प्रश्न है, कोई टिप्पणी है तो उसका स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा अभी दंडवत प्रणाम।
दंडवत प्रणाम प्रभु जी।
ये मुझे लास्ट वाला जो ऐड किया है ये बहुत अच्छा था प्रभु, बहुत अच्छा था ये।
अच्छा लगा आपको? आप भी अपनी कक्षाओं में यहाँ से ले सकते हैं, पुस्तकें भी पर, प, आप खरीद सकते हैं यदि आपको इंटरनेट पे मिल जाए। तो मुझे कुछ समय पहले ये मिली थी, मैंने मैंने रखी थी अपने पास, मुझे लगा कि अच्छी लगेंगी आपको, तो मैंने जोड़ा। बहुत बहुत धन्यवाद आपकी फीडबैक का। अन्य भक्तों को भी अच्छा लगा या?
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रभु जी लगा।
Yes, Prabhuji.
और गुरु जी ऐसे होने चाहिए जो कि बाकी की भी समझा सके।
बहुत अच्छा. They can have it. They can have that. They,
आ, एक मिनट, एक मिनट, एक एक करके बोलिए। रविंद्र प्रभु आप बोलिए पहले।
हाँ, मैं ये कह रहा हूँ गुरु ऐसा ही होना चाहिए जो कि आम साधक भी इस हर चीज को समझ सके।
जी जी, अच्छा
मतलब बहुत ही अच्छी तरह से आपका समझाने का तरीका बहुत ही अच्छा है।
अच्छा जी, बहुत बहुत धन्यवाद जी, धन्यवाद। चलिए, अन्य कोई टिप्पणी? और भी कोई भक्त बोल रहे थे पीछे से जब रविंद्र प्रभु बोल रहे थे, आप कुछ कहना चाहेंगे?
they can have it, Prabhuji. This is good, very good. We, we made the correct comment.
अच्छा, आपको अच्छा, वो बाद में जो सेक्शन ऐड किया आपको अच्छा लगा?
Yeah.
जो पोएट्री Hindi कविता के रूप में गीता और English पोएट पोएट्री में गीता। प्रभु जी म्यूट हो गए हैं।
हरे हरे कृष्णा।
अच्छा है प्रभु जी, बहुत अच्छा है।
चलिए धन्यवाद।
हरे कृष्णा प्रभु जी, हरे कृष्णा।
हाँ रीटा माता जी, जी आप कुछ कहना चाहेंगे?
जी प्रभु जी बहुत अच्छा था। और इसमें आ, एक जो फायदा मुझे दिख रहा है कि और कविता के फॉर्म में जब हम करेंगे तो और जल्दी याद होगा हमें।
जी जी। और आप जब किसी को जो गीता के बारे में विशेष रूप से सिर्फ ये जानते हैं कि संस्कृत में ही है, तो आप थोड़ा सा एक नयापन आ जाता है एक, एक जब आप अंग्रेजी में कविता के रूप में सुनाते हैं या Hindi के कविता के रूप में सुनाते हैं तो देखने में सुनने में रुचिपूर्ण लगती है, सुंदर लगती है। जी
धन्यवाद प्रभु जी, हरे कृष्णा।
जी धन्यवाद माता जी। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी भक्तों का, आप एक बार पुनः उपस्थित हुए। तो अगली बार पुनः एक बार फिर 27वें श्लोक के साथ हम प्रस्तुत होंगे, उनको स्मरण करने के लिए और आ, उसमें शिक्षा लेने के लिए। जी बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्ण।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण।
Hare Krishna Prabhuji.
Hare Krishna.
हरे हरे कृष्णा प्रभु।